कांग्रेस ने चुनाव में मतगणना में गड़बड़ी रोकने के लिए कमर कस ली है। इसके लिए कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष kamal nath ने छह दिसंबर को bhopal में प्रदेश के सभी दो सौ तीस प्रत्याशियों की बैठक बुलाई है। लेकिन kamal nath की यह बैठक कई प्रत्याशियों के लिए परेशानी का सबब बन गई है। दरअसल प्रत्याशियों ने मतगणना के लिए जिन लोगों के नाम जिला प्रशासन को भेजे हैं, उनमें से ही अधिकांश को ही स्ट्रांग रूम की पहरेदारी की जिम्मेदारी दी गई है। ऐसे में उन्हें नेहरू स्टेडियम भेजे या bhopal, इसको लेकर प्रत्याशी परेशान हैं। बता दें कि स्ट्रांग रूम की चौकीदारी के लिए कांग्रेस प्रत्याशियों द्वारा चार चार लोगों के नाम भेजे गए हैं। ये प्रत्याशियों के वो समर्थक हैं जो न सिर्फ उनके विश्वसनीय है, बल्कि चुनावी प्रबंधन में प्रशासनिक हिस्से से जुड़े रहे हैं। चुनाव के दौरान अफसरों से लगातार संपर्क में थे। मतगणना के दौरान भी उन्हीं के नाम भेजे गए हैं। ये नाम प्रशासन तीस नवंबर को ही सभी प्रत्याशियों से मंगवा चुका है। वहीं प्रदेश कांग्रेस के आदेश, जिसमें प्रत्याशी और उनके चार चार समर्थकों को मतगणना की ट्रेनिंग के लिए bhopal बुलाया गया है, इसको लेकर नेता उलझ गए हैं। हालांकि प्रत्याशियों ने जो नाम भेजे हैं उनमें कई ऐसे कार्यकर्ता हैं जिन्हें केवल मतगणना का काम सौंपा गया है, लेकिन मुख्य लोगों को स्टेडियम पर भी तैनात किया गया है। इसके चलते प्रत्याशी उनमें से दो लोग को bhopal भेजने की तैयारी कर रही है। वहीं छह तारीख को स्टेडियम पर केवल एक एक नेता की ही ड्यूटी लगाने की तैयारी की जा रही है। साथ ही प्रदेश कांग्रेस के प्रत्याशियों से उनकी चुनाव के दौरान की बूथ की स्थिति सहित पूरे डाटा भी बुलाए हैं।